Hello friends, welcome to crazy GK trick. Daily current affair session में आप सभी का स्वागत है। आज है 10 फरवरी 2022 और आज से रिलेटेड जितनी भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स होने वाली है उससे हम आपसे डिस्कस करेंगे। ये करंट अफेयर भारत के सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है, तो पूरे सेशन को बहुत ध्यान से सुनिए। लास्ट में मैं आपसे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करूंगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स पे करना है। पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए आप हमारी नीचे दी गई टेलीग्राम लिंक को ज्वाइन कर सकते हैं। हमारे क्रेजी जीके ट्रिक एप्लीकेशन से भी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। चलिए फ्रेंड्स, आज के सबसे पहले इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स की ओर बढ़ते हैं। आईपीएल की अहमदाबाद फ्रेंचाइजी का नया नाम क्या होगा? तो देखिए, इसका नया नाम होगा गुजरात टाइटंस। इसका नाम गुजरात टाइटंस कर दिया गया है। देखिए, इसका स्वामित्व, इसका जो ओनरशिप है ये किसके पास है? तो देखिए, इसका ओनरशिप है सीवीसी कैपिटल पार्टनर्स के पास है। दोस्तों, गुजरात के कप्तान कौन होंगे? तो ये है हार्दिक पांड्या। इनके कोच का क्या नाम है? आशीष नेहरा, जो कि पूर्व भारतीय तेज गेंदबाज है। दोस्तों, मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, आईपीएल 2022 के लिए जो ऑक्शन है, जो नीलामी है, किसके बीच होगी? 12 फरवरी और 13 फरवरी के बीच बेंगलोर में होगी। दोस्तों, आईपीएल 2022 में नई बात यह है कि इसमें 10 टीमें खेलेंगी। नई टीमों का नाम है गुजरात टाइटंस और लखनऊ सुपर जायंट्स। हाल ही में इसका भी नाम बदला हुआ है, लखनऊ सुपर जायंट्स। देखिए, पुरानी टीमें कौन कौन सी हैं? Mumbai Indians, KKR, CSK, Delhi Capitals, Punjab Kings, RCB, Sunrisers Hyderabad और फिर है राजस्थान रॉयल्स। ये 10 टीमों के नाम मैंने आपको बता दिए। दोस्तों, यहां पर बात आ रही है आईपीएल की, तो मैं आपको आईपीएल के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल शेयर करता हूं, बहुत ध्यान से सुनिए। देखिए, आईपीएल का जो सबसे पहला संस्करण था, पहला एडिशन था, 2008 में हुआ, ठीक है। दोस्तों, करंट चैंपियन कौन है? तो current champion Chennai Super King है। चेन्नई सुपर किंग्स ने आईपीएल को 4 बार टाइटल जीता है। सबसे मोस्ट सक्सेसफुल टीम कौन सी रही है? तो ये है मुंबई इंडियंस। मुंबई इंडियंस ने 5 बार इस टाइटल को जीता है। आईपीएल को कंट्रोल कौन करता है? तो आईपीएल को कंट्रोल करता है बीसीसीआई। आइए मैं आपको बीसीसीआई के बारे में इंपॉर्टेंट डिटेल शेयर करता हूं। बीसीसीआई का फुल फॉर्म क्या होता है? Board of control for cricket in India. इसकी स्थापना कब हुई थी? 1928 में इसकी स्थापना हुई थी। इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। वर्तमान में इसके प्रेसिडेंट कौन है? सौरव गांगुली। कौन है? सौरव गांगुली। इसके सेक्रेटरी कौन है? सचिव कौन है? इनका नाम है जय शाह। क्या नाम है इनका? जय शाह। वर्तमान में मेंस कोच कौन है? इनका नाम है राहुल द्रविड़।
दोस्तों, वर्तमान में वुमेन्स कोच कौन है? तो यह है रमेश पोवार। इन सभी पॉइंट्स को याद रखिएगा, एग्जाम में निश्चित ही इनसे एक प्रश्न तो पूछे जाएंगे। चलिए friends, second important current affairs की ओर बढ़ते हैं। राष्ट्रीय रक्षा अकेडमी, नेशनल डिफेंस एकेडमी में किसे नया प्रशिक्षक नियुक्त किया गया है? तो उनका नाम है संजय कुमार। दोस्तों, संजय कुमार के बारे में आपको बता दूं, सूबेदार संजय कुमार परमवीर चक्र से सम्मानित किए जा चुके हैं। परमवीर चक्र सर्वोच्च शौर्य सैन्य अलंकरण है। दोस्तों, यहां पर बात आ रही है एनडीए की, तो एनडीए का मेन फंक्शन क्या होता है? तो देखिए, थल सेना, नौसेना और वायुसेना के जो कैडेट होते हैं उनको एक साथ ट्रेनिंग देने का कार्य किसका होता है? नेशनल डिफेंस एकेडमी का होता है। यहां पर प्रशिक्षण दिया जाता है ट्रेनीज को। नेशनल डिफेंस एकेडमी का हेडक्वार्टर कहां पर है? तो ये खड़गवासला महाराष्ट्र में है। इसकी स्थापना कब हुई थी? 7 दिसंबर उन्नीस सौ चौवन को। दोस्तों, मैं आपको यहां पर बताने वाला हूं सशस्त्र बलों के प्रमुखों के बारे में, ध्यान से सुनते जाइएगा। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा बीएसएफ के महानिदेशक के बारे में। तो बीएसएफ के महानिदेशक कौन है? पंकज कुमार सिंह। चलिए सेकंड में बात करूंगा सीआरपीएफ के महानिदेशक के बारे में। तो सीआरपीएफ के महानिदेशक हैं कुलदीप सिंह। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, सीआईएसएफ के महानिदेशक कौन है? तो ये हैं शीलवर्धन सिंह। देखिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट बात करेंगे आईटीबीपी के महानिदेशक। तो आईटीबीपी के महानिदेशक हैं संजय अरोरा। क्या नाम है इनका? संजय अरोरा। भारतीय थल सेना अध्यक्ष हैं जनरल मनोज मुकुंद नरवणे। भारतीय वायुसेना अध्यक्ष कौन है फ्रेंड्स? इनका नाम है विवेक राम चौधरी। भारतीय नौसेना अध्यक्ष कौन है? तो इनका नाम है admiral R Hari Kumar. Third important current affair आपके सामने रहा, दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम कहां बनाया जा रहा है? तो देखिए, इसे जयपुर में बनाया जा रहा है। दोस्तों, बीसीसीआई अध्यक्ष क्या नाम है? सौरभ गांगुली नाम है। और राजस्थान के सीएम अशोक गहलोत ने जयपुर में दुनिया के तीसरे और भारत के दूसरे सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम की आधारशिला रखी है। देखिए, इसमें पचहत्तर हजार दर्शकों की बैठने की कैपेसिटी होगी। इसमें लगभग साढ़े छह सौ करोड़ रुपए की लागत आएगी। दोस्तों, मैं आपको बता दूं, दुनिया के जो सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम है, तो पहला है नरेंद्र मोदी स्टेडियम। ये कहां पर है? अहमदाबाद में। इसमें एक दशमलव दस लाख दर्शक बैठने की क्षमता है। देखिए, दूसरा कौन सा है? मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड। ये कहां पर है? ऑस्ट्रेलिया में है। देखिए, इसमें नब्बे लाख दर्शक क्षमता है, यानी नाइन्टी लाख कैपेसिटी है ऑडियंस की। दोस्तों, यहां पर स्टेडियम की बात आ रही है तो मैं आपको बताने वाला हूं भारत के प्रमुख स्टेडियम के नाम के बारे में। सबसे पहले बात करेंगे अरुण जेटली स्टेडियम के बारे में। तो देखिए, अरुण जेटली स्टेडियम कहां पर है? नई दिल्ली में है और यह एक क्रिकेट स्टेडियम है।
दूसरा है फ्रेंड्स सवाई मानसिंह स्टेडियम। तो सवाई मानसिंह स्टेडियम जयपुर में है फ्रेंड्स और ये क्रिकेट स्टेडियम है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स चिदम्बरम स्टेडियम, या फिर हम इसे चेपॉक स्टेडियम भी कहते हैं। ये क्रिकेट स्टेडियम है और ये कहां पर है? ये चेन्नई में है। चलिए नेक्स्ट बात करेंगे वानखेड़े स्टेडियम, मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये भी क्रिकेट स्टेडियम है और ये कहां पर है फ्रेंड्स? ये मुंबई में है। नेक्स्ट है कैप्टन रूप सिंह स्टेडियम, ये कहां पर है? ग्वालियर में है और ये क्रिकेट स्टेडियम है। आखिरी में बात करेंगे ध्यानचंद नेशनल स्टेडियम, ये हॉकी स्टेडियम है और ये कहां पर है फ्रेंड्स? ये दिल्ली में है। आज का सबसे पहला नॉलेज बूस्टर आपके सामने है और आज मैं आपको बताने वाला हूं विश्व के प्रमुख ज्वालामुखी, वर्ल्ड फेमस वॉल्केनोस। देखिए सबसे पहला है माउंट कोटोपैक्सी। देखिए एक्टिव ज्वालामुखी है, कहां पर है ये? इक्वाडोर में है। अगली बात करेंगे फ्रेंड्स माउंट एटना। तो देखिए ये भी एक्टिव वॉल्केनो है और कहां पर है फ्रेंड्स? इटली में है। चलिए अगली बात करेंगे फ्रेंड्स फ्यूजियामा। तो फ्यूजियामा भी एक्टिव वॉल्केनो है और ये जापान में है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स एल्बुर्ज। तो एल्बुर्ज कहां पर है? जॉर्जिया में। देखिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि हम यहाँ पर भारतीय ज्वालामुखी के बारे में बताएंगे आपको। तो इसका नाम है बैरन द्वीप। तो देखिए ये भी क्या है? एक्टिव वॉल्केनो है। ये कहां पर है? अंडमान व निकोबार द्वीप समूह में है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स मेयाना। मेयाना कहां पर है? फिलीपींस में है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स पोपा। तो पोपा शांत ज्वालामुखी है और ये म्यांमार में है, हमारे पड़ोसी देश म्यांमार में। आखिरी है फ्रेंड्स को, ये भी शांत ज्वालामुखी है और ये ईरान में है। फोर्थ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर आपके सामने रहा, किस केंद्र शासित प्रदेश में दुनिया का सबसे बड़ा इग्लू कैफे खोला गया है? तो देखिए जम्मू कश्मीर यूटी में, जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश में सबसे बड़ा इग्लू कैफे खोला गया है। दोस्तों इग्लू क्या होता है मैं आपको बता देता हूं, देखिए बहुत ध्यान से। तो देखिए जो बर्फ से बनाए जाने वाले जो घर होते हैं, बर्फ से बनाए वाले जो हाउस होते हैं, उसे हम इग्लू कहते हैं। देखिए इस कैफे का नाम क्या है? स्नो ग्लू है। इसे वसीम शाह ने बनाया है। ये 44.5 फीट व्यास का है और इसकी ऊंचाई कितनी है फ्रेंड्स? 37.5 फीट है। इसके पहले फ्रेंड्स सबसे बड़ा जो इग्लू कैफे था वो कहां पर था? स्विट्जरलैंड में था। दोस्तों यहाँ पर जम्मू कश्मीर की बात आ रही तो मैं आपको जम्मू कश्मीर के बारे में इंपॉर्टेंट डिटेल शेयर करने वाला हूं। देखिए जम्मू कश्मीर की कैपिटल क्या है? तो श्रीनगर और जम्मू है। उपराज्यपाल कौन है फ्रेंड्स? तो इनका नाम है मनोज सिन्हा। क्या नाम है इनका? मनोज सिन्हा। दोस्तों इस केंद्र शासित प्रदेश का गठन कब हुआ था? 31 अक्टूबर 2019 को इसका गठन हुआ था। देखिए 31 अक्टूबर को एकता दिवस मनाया जाता है, यूनिटी डे मनाया जाता है सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की याद पर। देखिए friends next important current affair आपके सामने रहा, Africa cup of nations championship 2021 का खिताब किसने जीता है? तो देखिए सेनेगल ने इस कप को जीता है।
दोस्तों, मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं ये किस प्रकार का टूर्नामेंट है। तो देखिए, यह एक फुटबॉल टूर्नामेंट है, याद रखिएगा, यह एक फुटबॉल की प्रतियोगिता है, CAF Africa cup of Nations. दोस्तों, इस चैंपियनशिप में केवल अफ्रीका कॉन्टिनेंट की कंट्रीज ही शामिल हो सकते हैं। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1957 में। दोस्तों, अफ्रीका कप ऑफ नेशंस का विनर कौन है? यह है सेनेगल। जैसा कि मैंने आपको बताया, इसने इजिप्ट को हराया है और सेनेगल ने ऐसा पहली बार किया है, पहली बार अफ्रीका कप ऑफ नेशंस का खिताब जीता है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर सेनेगल की बात आ रही है तो मैं आपको सेनेगल की लोकेशन बता देता हूं। तो देखिए यहाँ पर ये सेनेगल कहां पर है? अफ्रीका महाद्वीप में है। दोस्तों, यह जो देश है ना, ये वेस्ट अफ्रीका में स्थित है। देखिए इसकी कैपिटल क्या है? तो इसकी कैपिटल है डाकर। इसकी कैपिटल क्या है फ्रेंड्स? डाकर। देखिए सेनेगल क्यों फेमस है? तो सेनेगल फेमस है फ्रेंड्स, यहां पर जो 40% इसका जो एरिया है, यहां पर मूंगफली की खेती होती है। चलिए friends, sixth important current affairs की ओर बढ़ते हैं। एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति कौन बन गए? इनका क्या नाम है? तो दोस्तों इनका नाम है गौतम अडानी। देखिए इस इंडेक्स को किसने जारी किया है? तो इस इंडेक्स को ब्लूमबर्ग बिलियनियर्स इंडेक्स के द्वारा जारी किया गया है। इसमें एशिया के सबसे अमीर इंसान गौतम अडानी को बताया गया है। इनकी टोटल संपत्ति 88.5 बिलियन डॉलर तक पहुंच गई है। दोस्तों इन्होंने किसको पीछे छोड़ दिया है? तो मुकेश अंबानी को इन्होंने पीछे छोड़ दिया है, जिनकी वर्थ 87.9 बिलियन डॉलर है। दोस्तों ब्लूमबर्ग बिलियनियर्स इंडेक्स के अनुसार सबसे अमीर कौन है? तो इनका नाम है एलोन मस्क। ये दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति हैं। देखिए फ्रेंड्स, फाइव रिचेस्ट बिलियनियर्स जो ब्लूमबर्ग इंडेक्स के द्वारा जारी किए गए हैं, आइए मैं आपको बताता हूं। देखिए सबसे पहला नाम है एलोन मस्क का। तो देखिए इनका जो सोर्स ऑफ वेल्थ है वो है टेस्ला और स्पेसएक्स के मालिक है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स बर्नार्ड अर्नॉल्ट। तो बर्नार्ड अर्नॉल्ट जो है, इनका जो सोर्स ऑफ वेल्थ है वो है LVMH। तीसरे नंबर पर है जेफ बेजोस। तो जेफ बेजोस मालिक है अमेजन और ब्लू ओरिजिन के। फोर्थ नंबर पर है फ्रेंड बिल गेट्स, जो कि माइक्रोसॉफ्ट के मालिक हैं। फिफ्थ बात करेंगे लैरी पेज। लैरी पेज किसके मालिक हैं? अल्फाबेट इंक के मालिक हैं। सेवेंथ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर आपके सामने रहा। हाल ही में वरिष्ठ नेता, इनका क्या नाम है? चंदू पतला जंग रेड्डी का निधन हो गया है। वे किस पार्टी से संबंधित थे? तो देखिए ये भाजपा पार्टी से संबंधित है। दोस्तों आपसे पूछा जा सकता है किस राज्य से रिलेटेड है, तो देखिए ये आंध्र प्रदेश राज्य से रिलेटेड है। दोस्तों इनके बारे में आपको स्पेशलिटी बता देता हूं। 1984 में जब भाजपा के लोकसभा में केवल दो सांसद थे, तो दो सांसद में एक सांसद का नाम था चंदू पतला जंग रेड्डी। दोस्तों 1984 के आम चुनाव में इन्होंने हनुमाकोंडा लोकसभा क्षेत्र से पूर्व प्रधानमंत्री, क्या नाम था इनका? पीवी नरसिम्हा राव, इनको इन्होंने हराया था।
देखिए, आइए मैं आपको नेक्स्ट नॉलेज बूस्टर की ओर लेके चलता हूं। मैं आपको आज बताने वाला हूं list of countries, capital and currency of Asia. दोस्तों, एशिया के देशों के नाम बताऊंगा, उनकी राजधानी बताऊंगा और उनकी करेंसी बताऊंगा। चलिए तो देखिए, सबसे पहले बात करेंगे आर्मेनिया। तो देखिए, आर्मेनिया की जो कैपिटल है ये है यारावेरन। यहां पर कौन सी करेंसी चलती है? ड्रैम। नेक्स्ट है फ्रेंड्स अजरबैजान। तो अजरबैजान की कैपिटल बाकू है, यहां पर मानत, मानत करेंसी चलती है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स साइप्रस। तो साइप्रस की कैपिटल है निकोसिया, यहां पर यूरो चलती है फ्रेंड्स। नेक्स्ट है फ्रेंड्स मलेशिया। तो मलेशिया की कैपिटल है कुआलालंपुर और यहाँ पे करेंसी का इस्तेमाल होता है रिंगिट का। नेक्स्ट है फ्रेंड्स ओमान। तो ओमान की कैपिटल है मस्कट और यहाँ पर जो करेंसी यूज होती है वो है रियाल। देखिए नेक्स्ट है कतर। कतर की कैपिटल दोहा है और यहाँ पे जो करेंसी इस्तेमाल होती है वो होती है रियाल। नेक्स्ट है सीरिया। सीरिया की कैपिटल है डमास्कस और यहाँ पर सीरियन पाउंड का इस्तेमाल होता है। नेक्स्ट है टर्की। तो टर्की की कैपिटल है फ्रेंड्स अंकारा और यहाँ पर तुर्किश लीरा का इस्तेमाल किया जाता है। आखिरी में बात करेंगे वियतनाम। तो वियतनाम की कैपिटल हनोई है, यहाँ पर डोंग करेंसी का इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों इन सभी पॉइंट्स को याद रखिएगा, इनसे एक क्वेश्चन तो पूछ लिए जाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, अब मैं आपको करंट अफेयर्स की रसमलाई देने वाला हूं, यानी 2021 के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स को हम डिस्कस करेंगे। तो पहला प्रश्न है, हेल्थ इंडेक्स 2021 में किस राज्य को लगातार चौथी बार पहला स्थान प्राप्त हुआ? तो देखिए केरल राज्य को। हाल ही में भारत ने किस देश के 5 उत्पादों पर एंटी डंपिंग ड्यूटी लगाई है? तो देखिए किस देश पर लगाई है फ्रेंड्स, तो यह है चीन पर। नेक्स्ट है, कौन सा देश संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की आतंकवाद विरोधी समिति की अध्यक्षता करेगा? तो देखिए देखिए फ्रेंड्स भारत इसकी अध्यक्षता करेगा। नेक्स्ट है, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उत्तर प्रदेश के किस स्थान पर मेट्रो रेल के पूर्ण खंड का उद्घाटन किया है? तो कहां पर फ्रेंड्स? हाल ही में कानपुर पे इसका उद्घाटन किया गया है। देखिए फ्रेंड्स पुनीत बहल को कमांडेंट नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर आपके सामने रहा, भारत का कौन सा विमान सिंगापुर एयर शो 2022 में प्रदर्शन करेगा? तो देखिए इसका नाम है तेजस। दोस्तों तेजस जो है हल्का लड़ाकू विमान है और यह एक सुपरसोनिक लड़ाकू विमान भी है। दोस्तों सिंगापुर एयर शो कब से कब तक चलेगा? ये 15 से लेकर 18 फरवरी तक आयोजित किया जाएगा। इसमें अमेरिकी सेना, इंडोनेशियाई एरोबेटिक टीम और सिंगापुर वायुसेना एयर शो में भाग लेगी। दोस्तों बात करें तेजस किसके द्वारा बनाया गया है, तो देखिए हिंदुस्तान एरोनॉटिकल्स लिमिटेड HAL के द्वारा इसे बनाया गया है। नाइन्थ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर आपके सामने रहा, सुरक्षित इंटरनेट दिवस किस दिन मनाया जाता है? सेफ इंटरनेट डे किस दिन मनाया जाता है? तो देखिए हर साल 8 फरवरी को सुरक्षित इंटरनेट डे मनाया जाता है। दोस्तों हर साल बात करें फरवरी महीने के दूसरे हफ्ते के दूसरे दिन ये मनाया जाता है।
दोस्तों, इस बार की थीम क्या है? Together for a better internet. दोस्तों, कंप्यूटर वैज्ञानिक क्या नाम है इनका? टिम बर्नर्स ली। इन्होंने 1990 में वर्ल्ड वाइड वेब WWW का आविष्कार करके इंटरनेट को नया आयाम दिया था। दोस्तों, 2004 में यूरोपीय संघ की एक पहल के रूप में इसे मनाना शुरू किया गया। दोस्तों, यहाँ पर डेज की बात आ रही, दिवस की बात आ रही है, तो कुछ इंपॉर्टेंट दिवस आपसे पूछे जा सकते हैं, मैं आपको रिवाइज करा देता हूं। वर्ल्ड वेटलैंड डे, विश्व आर्द्र भूमि दिवस हर साल कब मनाया जाता है? तो 2 फरवरी को मनाया जाता है। वर्ल्ड कैंसर डे, विश्व कैंसर दिवस हर साल 4 फरवरी को मनाया जाता है। विश्व रेडियो दिवस कब मनाया जाता है? तो वर्ल्ड रेडियो डे 13 फरवरी को मनाया जाता है। नेशनल साइंस डे, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस हर साल 28 फरवरी को मनाया जाता है। देखिए फ्रेंड्स, आज का आखिरी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर रहा, कंचोथ पर्व किस केंद्र शासित प्रदेश में मनाया गया? तो देखिए, जम्मू कश्मीर पर कंचोथ पर्व मनाया गया। देखिए किसके द्वारा मनाया जाता है? तो नाग अनुयायियों के द्वारा मनाया जाता है। देखिए कहां पर होता है ये? चिनाब घाटी क्षेत्र में धार्मिक उत्साह के साथ ही मनाया जाता है और हर साल जनवरी या फिर फरवरी में माघ महीने के शुक्ल पक्ष के दौरान इसे मनाया जाता है। दोस्तों, जम्मू और कश्मीर की बात आ रही है तो इसके और भी इंपॉर्टेंट पारंपरिक पर्व है जो आपसे पूछे जा सकते हैं। तो देखिए, ट्यूलिप फेस्टिवल, गुरेज फेस्टिवल और ये है तीसरा शिकारा फेस्टिवल। देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको एक और इंपॉर्टेंट न्यूज देने वाला हूं। आप कोई भी नई वैकेंसी आती है तो मैं आपको इसकी इंफॉर्मेशन Daily Current Affairs में भी कवर करूंगा। तो देखिए, एक वैकेंसी आई है एसबीआई स्कोर रिक्रूटमेंट 2022। इसमें पदों की संख्या 48 है। योग्यता ग्रेजुएशन चाहिए, अधिकतम सीमा आयु की 40 वर्ष है और आवेदन की आखिरी तिथि है 25 फरवरी। आप कहां पर इसको अप्लाई कर सकते हैं? तो उसकी ऑफिशियल वेबसाइट sbo.co.in पर आप इसे अप्लाई कर सकते हैं इस वैकेंसीज को। तो आने वाली अपकमिंग जो वैकेंसीज होगी मैं उसका अलर्ट भी आपको इसी Daily Current Affairs पे दूंगा, ताकि थोड़ी सी मदद मैं और भी आपकी कर सकूं। चलिए friends, best comments of the day पे चलते हैं। मिस्टर कुमार, ईशु प्रसाद, एस मेहरा और Ruchi Verma, thank you for your valuable feedback and suggestion. Keep sharing our channel and keep loving it. तो देखिए फ्रेंड्स, अब मैं आपसे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करने वाला हूं जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स पे करना है। तो पहला प्रश्न है, सुरक्षित इंटरनेट डे 2022 की थीम क्या है? Question number 2, Gujarat Titans के कैप्टन कौन है? Question number 3, national defence academy की स्थापना कब हुई थी? क्वेश्चन नंबर 4, दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम कौन सा है? क्वेश्चन नंबर 5, माउंट कोटोपैक्सी ज्वालामुखी किस कंट्री में है? देखिए, इन पांचों प्रश्नों के उत्तर आपको कमेंट बॉक्स पे करना है। चलिए फ्रेंड्स, 9 फरवरी के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स का रिवीजन कर लेते हैं। तो देखिए, पहला प्रश्न है, मिशन इंद्रधनुष 4.0 को किसने लॉन्च किया है? तो देखिए, मनसुख मंडाविया, भारत के वर्तमान स्वास्थ्य मंत्री ने इसे लॉन्च किया।
अगला है फ्रेंड्स, महारानी एलिजाबेथ सेकेंड कितने सालों तक शासन करने वाली पहली महारानी बन गई है? तो देखिए अब तक इन्होंने 70 साल तक शासन किया है। प्रवीण कुमार सोबती का निधन हो गया है, वह क्या थे? तो देखिए ये अभिनेता थे। कोविड नाइनटीन डीएनए वैक्सीन लगाने वाला पहला देश कौन बना है? तो देखिए इस देश का नाम है भारत। केंद्र सरकार 2022 में 4000 दूरसंचार टावर स्थापित करने का निर्णय ले रही है, कहां पर? तो देखिए उड़ीसा राज्य में। एएफसी महिला एशियाई कप किसने जीता है? तो देखिए इसे चीन ने जीता है। देखिए नेक्स्ट है ओब्बा art of self defence training किस राज्य ने शुरू किया है? तो देखिए इसे कर्नाटक राज्य ने शुरू किया है। दोस्तों ये थे 9 फरवरी के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स का रिवीजन। हमने डेली करंट अफेयर में 10 फरवरी के करंट अफेयर्स को भी कवर कर लिया है। आशा करता हूं कि आपको सेशन पसंद आया होगा। देखिए इस सेशन को आप अपने सभी दोस्तों को जरूर शेयर करिए। हम आपको कम समय में क्वालिटी कंटेंट डाटा प्रोवाइड करते हैं। फॉलो कीजिए crazygktrick को डिफरेंट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर। पहली बार आप हमारे चैनल पर आ रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन बटन दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Keep liking, keep sharing your channel crazygktrick. जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। Thank you friends.